स्री संजे राउत जी स्री संजे राउत प्लीज डेपुटी डेपुटी चेर्मन सर प्लीज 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 बैटकर बात करें संजे राउत जी डेपुटी डेपुटी चेर्मन सर राश्ट्रपती के भाषण पर पुरा सदन चर्चा कर रहा है सुन भी रहे है अजाज साब के बाद सब trzy सुनि है भुपंदर यादुञजी के बाद भी सुनि है सुखन्चय दादा के बाद भी सुनी है सर राश्ट्र पती जी का जो भाषन होता है वो तो सरकार के मन की बात होती है मन का आवाज सुनिए बात एक व्यक्ति की होते हैं आवाज ये सरकार की मन का आवाज है वो भी हमने सुन ली लेकिन देश में भी एक आवाज उठ रहा है वो भी सुननी चाहिए जिस प्रकार का माहोल देश में आज हम देख रहे हैं या बनाया जा रहा है मुझे लगता है कोई शक्ति है जो देश को फिर एक बार तोड़ना चाहता है देश की एकता को खत्रा पैदा करना चाहता है नफरत का माहोल पैदा करना चाहता है तुकडे तुकडे ग्यांग की बात यहां हुई मैं मानता हूँ हो सकती है लेकिन अगर सरकार इस तुकडे तुकडे ग्यांग से नफरत करती है इस वकार की कोई बात है तू तो माहोल बन रहा हूँ, दुरुष्ट करनी की भी आपने पहल करनी चाहिए लोग भेटे हैं, दो-दो मेने से सड़क पर उत्रे है किसी भी धर्म के हो, लेकिन देश के नागरीक है इस देश के नागरीक है, हमारे है सब आप जाए उनके साथ बैठिये उनके मन में जो डर है, वो दूर करिए आप कहते हो, सबका साथ सबका विकास, सबका विश्वास विकास के बाद छोड़ दिए, साथ साल में विकास होता है देश का विकास होता है, विश्वास की बात है साथ की बात है अब इस साथ की बात करे तो हम 30 साल का हमारा साथ था न, अब हमारा साथ में, 30 साल विश्वास की बात करें, तो सबसे ज़्यादा विश्वास गात हमसे ही हुआ है, छोड़िये, तो ये जो बाते हैं, राष्ट पुदी जी के भाषन पर होती है, हम बात करेंगे, लेकि देश के सामने जो असली समस्या है, उसको तो राष्ट पुदी जी ने अपने भाषन में टस नहीं किया, आपने कहां सबका साथ, सबका विश्वास के मंत्र पर सरकार चल रही है, और सरकार पूरी निष्टा इमानदारी से काम कर रही है, ये बात कहने के जरूरत क्या ह हमारे मन में कोई शंका नहीं आपके इमानदारी के बारे में, तो आपके मन में कंशुजन क्यों है, इमानदारी और निष्टा के बारे, ऐसा कौंसा माहूल है कि आपके मन में शंका है, कि आम इमानदारी के साथ काम कर रहे हो, सरकार ने कहा, कि हमने आठ करोड गरीबों को मुक्त ग्यास कनेक्शन दिये है 2 करोड गरीबों को घर 38 करोड गरीबों के बैंक खाते खोले है उसमें 15 लाग जब आएगे तो बैंक खाते पुरे हो जाएगे 24 करोड लोगों को भीमा सुरक्षा कवज दिया है 3 करोड लोगों से ज़्यादा लोगों को मुप्त बीजली का कनेक्शन दिया है यह सब आपने दिया है हम मानते है लेकिन आपने इस लाखो करोडो बेरोजगार युवाओं को काम नहीं दिया है जिसकी सबसे ज़्यादा जुरूरत है आर्थिक मंदी की वज़े से इस देश में जो बेरोजगारी का राक्षस खड़ा हुआ है देश में लगबक वन थर्ड युवाद बेरोजगार है एक करोड युवाओं ने पिसले एक वर्षे में नोकरी गमाई है अगर इसका जिकर भी राष्ट पदी जी अपने भाशन में करते तो हम इस भाशन का स्वागत करते हैं अगर आप इमानदरी की बात करते हो तो ये भी इमानदरी से बात कहने हो कि देश में आज सबसे ज़्यादा बेरोजगार पैदा हुए है हर दो घंटों में तीन बेरोजगार आज खुद कुशिक कर रहे हैं बेरोजगार भी खुद कुशिक कर रहे बेरोजगार इसे लोग परिशान है जान दे रहे है और आप GDP बढ़ने के बात करते हो अर्थ व्यवस्ता बरबाद हो चुकी है बेकार हो चुकी है और बजट का सबसे लंबा बाषण देने से अर्थ व्यवस्ता में तेजी नहीं आईगी मैं आपको बताना चाहता हूँ एक साल में हेशिया की सबसे कमदूर करंसी में से एक हिंदुस्तान का रुपया है यह हमारे अर्थ व्यवस्ता है कश्मिर के बात हो गई कश्मिर के बात 370, 35 अच्छी बात है हमने स्वागत भी किया था लेकिन उसके बात क्या हुआ कश्मिर में जम्मो कश्मिर में आप बताए महाराष्ट्र में तीन मैने में 14 जवान शईद होये महाराष्ट्र के कश्मिर में 14 हमारे जवान आज भी शईद होते हैं कश्मिर में तो माहूल ठीक हुआ यह आप कैसे मान सकते कितने नए उद्योग वहां गए कितने लोगों को रोजगार मिला है आप बताए आज भी हम जाकर वहां दो इनकी जमिन नहीं खरिद कर सकते मुझे मालूम है 370 निकाला है ने आपने मैं चाहता हूँ वहां जाकर स्कूल निकालो मेरे परिशे से मैं खरिदना चाहता हूँ जमिर आप मुझे दिजिए मेरा मेरा चैलेंज है मैंने बहुत कोशिश कि फिर 370 आपने निकाला है देखें कानून बनाए कानून बनते है लेकिन कानून जो होता है उस जनता को डराने के लिए उसकी आवाज दबाने के लिए नहीं होता जनता को एक सुरक्षा के भावना दिर्माण करने के लिए होता है लेकिन जीस प्रकार से कानून हम बनाने के लिए जा रही है बनाते है उससे देश में civil war like situation हो रही है आप देखे बाहर लोगों के मन में कितना डर है भय है कानून का डर होना चाहिए मैं मानता हूं लेकिन धशत नहीं होनी चाहिए यह कानून का राज है कानून से चलेगा सविधान से चलेगा डॉक्टर अंबेड कर कि सविधान से चलेगा मैं मानता हूं लेकिन जीफ तरह से कानून से डर पईदा करके जो राजनीती होती है इससे देश को खत्रा है आपने भाशन में हिंदुस्तान के डिफेंस सेक्टर के बारे में बड़ी बात कही है सेनाओं को सुरक्षा बोलों के पास परियापत हत्य सुरक्षा उपकरेंट बुलेट टूप जाकेट उसके वारे में बात कही है मैंने कल प्रदानमंत्री का भाशन सुना है आपने कहा कि अगर हम मन मिलाते है तो पाकिस्तान को आट-दस दिन में हम धूर चटाएंगे हरा देंगे हरा दो मैं अभिनंदन करता हूं लेकिन आप आपको मालूम है मैं आपको बताना चाहता हूं हमारे देश के जवानंग की हलत क्या है हमारे जो पहला मिलेटरी फोर्स है अक बार भी आए है इसक om fire उसको सबसे ज्यादा अर्थिक मंदी का जो फटका बैठा रुप नहीं है सिमा पर तैना जवानंग को तंखा नहीं है द स्नोबूर्टे नहीं है, 9000 फीड उन्चावी पर हमारे जवान वहाँ लड़ाक और स्याचित में है, ये स्येजी का रिपोर्ट है, ये हमारा रिपोर्ट नहीं है, ये टुकटे-टुकटे ग्यांक का रिपोर्ट नहीं है, मैं आपको बताना चाता हूं, हाँ बरफिले इलाकों में जो तैना जवान उसके पास स्नो बूट नहीं है भाई साब स्नो बूट नहीं है तो आप पाकिस्तान को हराने की भाषा करते हो सबसे पहले हम हराएंगे सबसे पहले हमारे फाउच को उनकी जो जरूरत है उनको जो रेशन का भत्ता है उनके बच्चों को जो एडुकेशन का जो भत्ता मिलता है उनको जो बूट, उनको जैकेट्स उनको जो स्नोग्लास मिलते है वो नहीं मिल रहा है वो आप पहले दिजिए उस बारे में चर्चा करिए ये बात तो चलती है विकास की बात चलेगी विश्वास की बात चलेगी सबके साथ की बात चलेगी सालों साल चलेगी हम भी आपके साथ साथ विकास करते रहेंगे देश है आप मत बोले प्लेज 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 ने थाल भाट कर रहा हूं कोई और बात रिकॉर्ट पर लें जाएगी प्रीज ने रिपुर्ड की बात कर रहा हूं राकेश जी आप बढ़ जा कि पर चेर से पर्मिशन नहीं है आप संदेश जी आप चेर को एड्रेस कर बोले मैं मानता हूं कि देश बनाने की जिम्मेदारी देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी हम सब की है हम सब जय बनाना चाहते हैं इसलिए राश्र पुश्ची जी का भाशन मतिन भी चाहता हूं लेकिन अगर यह कूछ बात राश्र पुची जी के भाशन में आजाती तो यह पुथ परकूर है अगर अब जिक्ट्ट्ट्ट ना सब्सक्राइब करें करें संजेश राउच जी अप अब रहे छोड़ो प्लीज एस बैठें ये ये आप चेर को अब चेर करें आप चेर को अब ये प्रह प्लीज है अप जवाज़िए आप जवाज़िए प्लीज आपने अपनी जगा बैठे उन्हें बोलगे निए अप सब्सक्षक एया है अब छोड़ा पाखे नदी नदीन दोगानों पेस्ट देसाए लचा कि अब बीड़ीन अच्छिए डिन नदेना कि प्लीज आप लोग बैठें बैठें अगर कोई आपती जनक चीज है कहा जाएगा वो एक्जामीन होगा आपको जो अब्जेक्शन है कहेंगे एक्जामीन होगा सब्सक्राइब के आधार पर मैं बोल आपकी बात रिपोर्ट है कि राष्ट्र पती जी ने भाष्ण किया है